Hi winners, I hope you all are well. This side Rajeev Anand. Welcome to Crypto Marg YouTube channel, crypto का रास्ता। विनर्स, इस टाइम पर ट्विटर पर लगातार ट्रेंड LUNC, जैस्मी और aptos का चल रहा है। चलिए जानते हैं इन तीनों प्रोजेक्ट के बारे में। और अभी रिसेंट मैंने अपने ट्विटर प्रोफाइल पर भी एक ट्वीट किया है और वो ट्वीट से भी आप लोग समझ जाएंगे कि क्यों मैंने ये ट्वीट किया। उस ट्वीट के अकॉर्डिंग आपको मैंने तीन कॉइन के बारे में बताया है, Aptos, Jasmy, LUNC. What do you think now? I think it's the best choice now. Please do your own research. ये तीनों कॉइन जो हैं क्यों मेंशन किए गए, इसके ऊपर आपको जानना आज बहुत ज्यादा जरूरी है। terra LUNC की लगातार डिमांड अब पेटिशन के रूप में बदल चुकी है। कल वाली वीडियो में आप लोगों ने अगर ध्यान से सुना हो तो रॉबिनहुड लिस्टिंग के लिए change.org पर एक पेटिशन रखी गई थी और उससे पहले coinbase लिस्टिंग के लिए भी change.org पर एक पेटिशन रखी गई। सबसे पहले उन दोनों का अपडेट जान लेते हैं ताकि आपके सामने वीडियो में सब कुछ क्लियर हो जाए। सो अच्छा, official website of change.org world की सबसे पॉपुलर वेबसाइट है जिसके अंदर पेटिशन साइन की जाती है। तो यहां पर सबसे पहले हम लोग LUNC listing की जो पेटिशन है coinbase और रॉबिनहुड, उसके बारे में स्टेटस चेक करते हैं। तो ये बेसिकली रॉबिनहुड लिस्टिंग की जो पेटिशन है, कल वाली वीडियो मैंने आपको बताया था 5000 जो सिग्नेचर की थी वो अब बढ़कर जो है वो 7500 पहुंच चुकी है। मतलब कल 5000 तक की थी और 5500 से ज्यादा लोगों ने इसको साइन कर दिया है। पच-, देखिए आप बढ़ते जा रहा है आपके सामने और 7500 तक की ये पिटीशन पहुंच चुकी है। लेकिन कल वाली वीडियो मैंने आपको बताया था कि जो इस पिटीशन को साइन करेगा उसको कुछ ना कुछ अमाउंट भी पे करना है change.org को। और एक पर्सन का बहुत जबरदस्त मेरे पास मैसेज आया, कमेंट आया सॉरी वीडियो पे, कि अगर LUNC भी नहीं बढ़ा और ये पिटीशन की वजह से लिस्टिंग भी नहीं हुई तो 600 रुपये या 300 रुपये थे जो वो खराब हो जाएंगे। तो उनकी बात भी सही थी कि कहीं ना कहीं पर पिटीशन साइन की जा रही है, बट क्या इसका इंपैक्ट सच में लिस्टिंग पर पड़ सकता है, वो तो डिपेंड करेगा मुझे लगता है एक्सचेंजेस के ऊपर, चाहे आप रॉबिनहुड की बात करो या आप बात करो coinbase की। लेकिन फिर भी एक इंपैक्ट अगर मैं देखूं तो पिटीशंस का कई बार पड़ता है, क्योंकि what exactly exchanges want, exchanges को भी अपनी ट्रेडिंग्स चाहिए और ट्रेडिंग्स ह्यूमंस की तरफ से ही आती है। और लोगों की डिमांड है कि अगर LUNC coin को लिस्ट मिल जाए तो डेफिनेटली रॉबिनहुड पर भी ट्रेडिंग बढ़ेगी और coinbase पर भी ट्रेडिंग बढ़ेगी। लेकिन ना ये दोनों ऑलरेडी इतनी टॉप एक्सचेंज है कि मुझे ऐसा लगता है कि ये कहीं फोकस ही नहीं कर रही है LUNC पर। तो ऐसे केस में जब कम्युनिटी डिमांड करती है किसी टोकन की, तो हो सकता है कि एक्सचेंज मजबूर होकर LUNC को दोनों जगह लिस्टिंग दे दे, रॉबिनहुड पर भी मिल जाए और coinbase पर भी मिल जाए। तो एक बार हम लोग coinbase का भी प्रॉपर जो है वो स्टेप देख लेते हैं।
LUNC listing, coinbase की जो पिटीशन थी वो भी हम लोग एक बार देख लेते हैं, क्योंकि उसके ऊपर भी हमें जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये दो लिस्टिंग इस टाइम पर काफ़ी बड़ी न्यूज़ निकाल रही हैं। कॉइन बेस से हालांकि कोई सर्च नहीं होके आया, तो LUNC listing की देख लेते हैं एक बार सर्च करके। सो, अभी जो मेन पिटीशन है जो 10 सितंबर को रखी गई है वो अभी यही निकल कर आ रही है। कॉइन बेस की लिस्टिंग मुझे लगता है एंड अप हो चुकी है, तो इस टाइम पर आपके सामने जो है वो रॉबिनहुड की लिस्टिंग की ही बात है। अब रॉबिनहुड में लिस्टिंग मिल जाए और 1.2 टैक्स बर्न प्रपोजल हो जाए, या कॉइन बेस में लिस्टिंग मिल जाए और उसके अंदर 1.2 टैक्स बर्न प्रपोजल हो जाए, तो कहीं ना कहीं पर LUNC पर इंपैक्ट जरूर पड़ेगा। और वो प्राइस का इंपैक्ट देखने के लिए ही LUNC काफी बड़े लेवल पर ट्विटर पर हमेशा ट्रेंड करता रहता है। इसके अलावा रीपैक की जो कंडीशन बनी है उस कंडीशन में जो प्राइस आया है एक्चुअल निकल कर अभी तक ustc का, वो बहुत ही ज्यादा डाउन होता जा रहा है। मतलब आप देखिए रीपैग और LUNC burn बहुत ज्यादा हाइप बना, लेकिन इस टाइम पर अगर मैं ustc देख रहा हूं तो ustc का प्राइस जो है वो अप्रॉक्स 5% के अप्रॉक्स डाउन आ चुका है। लास्ट 24 our में काफी ज्यादा डाउन आ चुका है। अगर आप इसको वन मंथ से कंपेयर अगर करके देखेंगे तो वन मंथ के कंपैरेटिवली ये जो प्राइस है ये पांच रुपए के आसपास पहुंच गया था और उसके कंपैरेटिवली भी लगभग दो रुपए के आसपास फर्क पड़ा है ustc में। तो एक उम्मीद है कि अगर रीपैक की डिमांड और LUNC burn की डिमांड से ट्विटर पर एक बार फिर से हम लोग ट्रेंड में आते हैं LUNC या ustc को लेकर, तो उसका इंपैक्ट प्राइजेस में पड़ सकता है। और शायद वही इंपैक्ट देखने के लिए we all are ready with USTC and repeg. इसके अलावा जो दूसरा ट्रेंड चल रहा है आज की डेट में वो चल रहा है जैस्मी कॉइन का। अब वाई जैस्मी कॉइन, आपको ये जरूर जानना चाहिए। जैस्मी कॉइन जापानीज बेस एक प्रोजेक्ट है और आप लोगों ने Crypto Marg पर अगर लगातार वीडियोस देखी हो तो आप लोगों को ये बार एक बार मैंने जैस्मी कॉइन पर वीडियो में बोला था कि ये वेब थ्री का एक ऐसा प्रोजेक्ट है जो काफी बड़े लेवल पर ग्रो हो रहा है और काफी बड़े लेवल पर गया भी था, लेकिन एक बार बहुत ज्यादा डाउन आ गया। लेकिन अचानक से वेब थ्री की डेवलपमेंट को देखते हुए जैस्मी कॉइन का एक बार फिर से रूमर्स आ चुके हैं। इसके अलावा जो तीसरा इस टाइम पर सबसे बड़ा ट्रेंड बना हुआ है ट्विटर पर वो है aptos. लेयर वन ब्लॉकचेन लेकर कल टॉप एक्सचेंजेस में लिस्ट होने जा रहा है और उस एक्सचेंजेस में आप हैरान हो जाएंगे सुन के बाइनेंस और कॉइनबेस इन दोनों का नाम है। उसके साथ साथ अगर आप बात करो तो इस टाइम पर नाम FTX का भी निकल कर आ रहा है, huobi Global का भी निकल कर आ रहा है। आप एक बार ध्यान से देखिए, मैं आपको कॉइन मार्केट कैप पर aptos का एक बार दिखा देता हूं प्रॉपर, आपको कंफर्म हो जाएगा। देखिए ये है aptos, ये काफी बड़ा प्रोजेक्ट बताया जा रहा है और जब मैंने इस इसको वॉच लिस्ट में ऐड किया था तब 7000 के आसपास लोग थे, लगभग दो घंटे पहले की बात है। अब पिचानवे सौ लोग हो चुके हैं। मार्केट डेटा इस टाइम पर अनट्रैक्ड है, लेकिन मैं जब लोगों के रिव्यू देख रहा हूं तो यहां पर एक रिव्यू ऐसा आया, फिर उसके बाद मैंने aptos को सर्च किया और वो रिव्यू क्या था कि बाइनेंस, और देखिए मैंने भी एक कमेंट किया यहाँ पर, wait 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 buy and sell huge margin, क्योंकि मुझे उस टाइम पर समझ आ चुका था इस प्रोजेक्ट में काफी बड़ा कुछ होने वाला है आने वाले दो से तीन दिन में। देखिए बाइनेंस, OKX, huobi, coinbase, FTX की लिस्टिंग की न्यूज़ जो है वो ऑलरेडी आ चुकी है। और उसके बाद मैंने इसको सर्च किया एग्जैक्टली aptos है क्या, तो यहाँ पर देखिए आप सर्च में भी देख पा रहे हैं aptos coinbase listing मैंने देखा, फिर मैंने aptos बाइनेंस की लिस्टिंग देखी। तो aptos की न्यूज़ जब मैंने सर्च की तो इस न्यूज़ में कॉइनडेस्क की तरफ से एक थी कि एक नई ब्लॉकचेन आ रही है aptos, जो बहुत ही जल्दी आते ही, और ये मेटा के कोई टीम मेंबर है उन्होंने इस ब्लॉकचेन को बनाया है, ये, ये उनका ये उनकी फोटो है, मिस्टर शेख जो है, एमओ शेख उनका नाम है, वो इस लेयर वन सॉल्यूशन ब्लॉकचेन को एक बार दोबारा से लेकर आ रहे हैं। और इसकी जो टोटल सप्लाई है वो वन बिलियन के आसपास बताई जा रही है, मतलब सप्लाई काफी कम बताई जा रही है। और यहां पर देखिए लिखा हुआ है कि इस पूरी सप्लाई में से four one ten million token जो है वो aptos फाउंडेशन खुद होल्ड करेगा, यानी कि जिसमें से आप ये सोचिए कि लोगों को बाय करने का मौका कम होगा तो डेफिनेटली इसका प्राइस बहुत ज्यादा जाने वाला है। और कल इसकी लिस्टिंग की न्यूज है उन्नीस अक्टूबर की, कल की इसकी जो लिस्टिंग की न्यूज निकल कर आ रही है। अब हमने ये देखना है कि आते ही ये प्रोजेक्ट क्या धमाल करने वाला है, लेकिन ये कंफर्म है, आप बाइनेंस में भी जाकर चेक करें तो स्पॉट वॉलेट में जब आप बाइनेंस में जाएंगे तो वहां पर आप एपीटी लिखेंगे aptos, तो आप देखेंगे बाइनेंस में वो आ चुका है और बाइनेंस की तरफ से भी कंफर्म न्यूज है, वो भी मैं आपको दिखा देता हूं मैंने कैसे सर्च किया था। तो मैंने यहां पर aptos लिखकर जब बाइनेंस लिखा तो aptos बाइनेंस में यहां पर एक लिंक मिला, देखिए बाइनेंस will list aptos, और इसमें पता लगा कि बाइनेंस उन्नीस अक्टूबर यानी कि कल यूटीसी टाइम के अकॉर्डिंग एक बजे, जो इंडियन टाइम अप्रॉक्स साढ़े छह बजे का बनता है सुबह का, वेडनेसडे को उन्नीस अक्टूबर को ये लॉन्च करेगा। और तीन पेयर जो इसके लॉन्च होंगे, यूएसडीटी, बीयूएसडी एंड बीटीसी। और इसके बाद जो विड्रॉल आप कर पाओगे वो बीस अक्टूबर को, यानी कि एक दिन बाद, कल से बाइंग स्टार्ट होगी, ट्रेडिंग स्टार्ट होगी, और जो विड्रॉल आप कर पाओगे वो बीस अक्टूबर को कर पाओगे सुबह साढ़े छह बजे के बाद। तो कहीं ना कहीं पर ये काफी बड़ा प्रोजेक्ट मिल रहा है। और यहां पर देखिए ये एक प्रोजेक्ट की जो पूरी जो डिटेल निकल कर आ रही है, Aptos is a proof of stake layer block one blockchain that use Move programming languages and virtual machines for dApp development. APT is native token for network fee, validator staking and governance. तो काफी बड़ा इस प्रोजेक्ट की उम्मीद की जा रही है। और आप कमाल देखेंगे कि जैस्मी और LUNC से बड़ा ट्विटर पर इस टाइम पर aptos का ट्रेंड चल रहा है। और इस टाइम देखिए लगभग तिरसठ हजार सात सौ से ज्यादा ट्वीट भी हो चुके हैं, शायद आप तक भी न्यूज पहुंच चुकी हो। तो मुझे लगता है ये एक अपॉर्चुनिटी भी हो सकती है, बट जिस हिसाब से एक दिन बाद की सेलिंग ऑफ की जा रही है, ये कहीं ना कहीं पर एक गेम चेंजर बन सकता है। लेकिन एक उम्मीद है कि सप्लाई ऑलरेडी बहुत ज्यादा कम है, और कम्युनिटी के पास काफ़ी अच्छा है और कम्युनिटी हो सकता है एयर ड्रॉप भी करे, गिव वेज भी करे, लेकिन एग्जैक्टली क्या प्राइस होगा वो तो कल के बाद ही हमें सब कुछ कंफर्म होगा। लेकिन ये कहीं ना कहीं पर एक गेम चेंजर बन सकता है क्योंकि aptos लैब की तरफ से आया, काफ़ी बड़ा नाम है और लेयर वन ब्लॉकचेन सोल्यूशन लेकर आया, गवर्नेंस बेस्ड टोकन कहीं ना कहीं पर बताया जा रहा है और वर्चुअल मशीन को मूव लैंग प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस का टोकन है, तो कहीं ना कहीं पर इस टोकन की काफ़ी बड़ी वर्थ भी बताई जा रही है। But let's hope for the tomorrow कि क्या एग्जैक्टली कल होता है और उसके बाद हम लोग देखेंगे फाइनली कि क्या होता है और उसके बाद वीडियोस भी कुछ बनाएंगे आपके लिए एग्जैक्टली इसमें जो भी रिजल्ट आता है। लेकिन कई लोग कंफ्यूज हो रहे हैं, जब आप एपीटी लिखते हैं तो यहाँ पर एक एप्रीकोट फाइनेंस नाम का प्रोजेक्ट भी आ रहा है। दोस्तों ये वो प्रोजेक्ट नहीं है जो binance पे कल लिस्ट होने वाला है, लेयर वन ब्लॉकचेन है, वो aptos है, वो एप्रीकोट नहीं है। तो कहीं ना कहीं लोग कंफ्यूज होंगे। मेरे को भी एक पर्सन ने ट्विटर पर शेयर किया और उन्होंने बोला सर देखिए इस पर वीडियो बनाइए। ये देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, शायद शाहरुख अंसारी जी ही हैं जिन्होंने मेरे को शेयर किया। हाँ, इन्होंने मेरे को शेयर किया कि सर आप इस प्रोजेक्ट पे वीडियो बनाइए, तो मैंने ये देखा, फिर मैंने उनको पढ़ना स्टार्ट किया। ये आज ही ट्वीट आया मेरे पर, तो कहीं ना कहीं पर मुझे इस प्रोजेक्ट में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट लगा और देखते हैं क्या होता है एग्जैक्टली। बट एप्रीकोट नहीं है वो, आप कंफ्यूज मत होइएगा, aptos है वो प्रोजेक्ट। तो ये ओवरऑल इस टाइम पर अपडेट निकल कर आते हैं। But please do your own research because you know very well you are in the highly volatile market of crypto. Thank you so much for watching this video and please do subscribe Crypto Marg YouTube channel for more updates. Thank you so much.